हलो गाइस स्वागत एक बिल्कुल नहीं नहीं वीडियो में आप अक्सर नोटिस करते होंगे कि हर किसी के ग्रूप में एक ऐसा बंदा होता है जिसके computer skills आपसे कई गुना जादा होते मतलब वो बंदा keyboard पे ऐसे हाथ चलाता है जैसे कोई hacker चलाता हो अगर आपको भी वैसा ही computer expert बनना है तो आप ये वीडियो देखके नहीं बन सकते लेकिन इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे tricks बताऊंगा ऐसे keyboard shortcuts बताऊंगा जिसे सीखने के बाद आपकी ग्रूप में keyboard shortcut के मार्मले में तो आपको कोई नहीं आ रहा पाएगा गाइस अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लो और सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकन को all पे सेट कर देना तो वीडियो को बिना कुछ देरी कि चलिए शुरू करते है नमबर टैन बनाएए एक बिल्कुल ही नया डेस्टॉप कैस सब्सक्राइब प्रोजेक्ट पर पूरा दिन काम कर रहे हो और अचानक से आपको एक नया काम आता है और अगर उसी प्रोजेक्ट के चलते आप एक नया विंडोस खुलते हो तो आपका पूरा काम स्लो हो जाए नमबर नाइन डेस्टॉप के बीच में स्विच करें अचा ठीक है आपने एक नया डेस्टॉप खोल लिया लेकिन उस पुराने वाले काम का क्या हुआ क्या वो डिलीट हो गया नहीं अगर आपको उसमें जाना है तो फिर सिंपली प्रेस करें विंडोस प्लस कंट्रोल प् बेकवर्ड बटन प्रेस करके आप स्विच कर पाओगे दोनों ही डेस्टॉप में नमबर एइट नया विंडोस को क्लोस करें अचा ठीक है आपने एक नया विंडो क्रियेट कर लिया उसमें काम भी कर लिया लेकिन आपको इस विंडो की और जरूरत नहीं है इसको क्लोस कर अपने पर्सनल चीजों को देख रहे हो और उसी वक्त कोई आपके रूम में चला आता है अप क्या करोगे डिस्प्ले का पावर आफ कर दोगे लेकिन उससे लोग आप पे शक करेंगे उससे अच्छा प्रेस करो विंडोस प्लस एम इससे आपका सारा का सारा विंडो एक सा दूसरे में जाना चाते है लेकिन आपको माउस उठाना पर रहा है लेकिन आप कीबोर्ट से ही आप ये काम कर सकते हैं बस आपको याद रखना है कि आपका एप कौन से नंबर पे सपोज आप ये फोटो शॉप खोलना चाते है तो फिर सिर्फ विंडोस बटन दबाईए औ नंबर टू प्रेस कीजिए और आपका फोटो शॉप खोल जाएगा और सपोज आप ये ओबी स्टूडियो खोलना चाते हैं लेकिन ये ओबी स्टूडियो आपके फिफ नंबर पे हैं तो आपको माउस से सेलेक करने की ज़रूरत नहीं है आप विंडोस प्लस फाइव दब में और आप अक्सर क्या करते हो कि इस टॉप पे क्लिक करते हो और साइड में ले जाते हो तो आपका ये वाला विंडो राइट पे आ जाता है और आप दूसरे विंडो पर क्लिक करते हो और दूसरा विंडो खुलता है और लेकिन ये काम आप की बोट से भी कर सकते हो और ए आप नहीं खुला है सिर्फ एक एप है और आप दूसरे एप को स्प्लिट स्क्रीन में खोलना चाहते हो तो उसके लिए आपको सिर्फ प्रेस करना है Windows प्लस राइट की बटन और आपका खुला हुआ एप राइट में चला जाएगा तेन आपको दूसरा एप खोलना है आप कीबोट से कर सकते हो माउस की जरूरत नहीं है इस सिर्फ आपको प्रेस करना है Windows प्लस टैब बटन और आपका ये विंडो खुल जाएगा यहां से आप सिलेक कर सकते हो लेकिन गाइस इसको करने का एक और आसा तरीका है ऐसा व्यू आपको लाने की जरूरत नहीं है ऐसे व्यू से लेफ राइट क्लिक करके आप अगर एपस को खोलोगे फिर भी आपका टाइम लगेगा आप इससे भी शॉट तरीके से कर सकते हो इसकाम को आपको सिर्फ प्रेस करना है और आप जितने भी बार टैब बटन को प्रेस करोगे आपका एप स्विच होता जाएगा आ आपको लेफ राइट बटन की भी ज़रूरत नहीं है अब बस टैब प्रेस करो और आपका स्विच होगा और टैब को छोड़ देने से वह एप खोल जाएगा और अगर गाइस यह ज्यादा फास है आपके लिए तो फिर इससे थोड़ा स्लो वर्जन भी है आपके बास उसक आपका यह वाला पोर्शन प्लोज नहीं होगा और आप लेफ राइट की प्रेस करके आपका एप खोल सकते हो नमबर थ्री हैंग पीसी काईस इस वाले पोर्शन को ध्यान से सुनना क्योंकि यह वाला पोर्शन सब के लिए बहुत ही इंपोर्टन है काईस हर कोई बंदा प क्लोज भी करना चाहते हो वो अप उस एप को कैसे क्लोज कर सकते हो बिल्कुल ही आसानी से तो उसके लिए आपको प्रेस करना है कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस एसके बटन और गाईस उसके बाद आपका तास मैनेजर खुल जाएगा और तास मैनेजर में आप कोई भी प्लस होना ही है इससे क्या होगा कि आपका एक ही एप का डेटा लॉस होगा और बाकि जितने भी एपस पे आप काम कर रहे हो वो सारा का सारा लॉस नहीं होगा तो पीसी को रिस्टार्ट करने से जादा यह ओप्शन जानना तो बहुत ही जादा यूसफुल है नमबर टू फाइल एक्स्प्लोरर काईज यह वाला ऑप्शन तो बहुत ही यूसफुल है गैस अगर आपको कोई भी फाइल चाहिए पीसी पे आप क्या करते हो फाइल मेनेजर पर जाते हो माउस से क्लिक करके जाते हो लेकिन इस फाइल मेनेजर को आपको खोलना है तो फि कोई एक पॉर्षन जो सपोज यह वाला पॉर्षन और सपोज यह वाला पॉर्षन यूट्यूबर थोरा जूम करके दिखाता है वह आप एडिट में भी कर सकते हो लेकिन आप रेकोर्डिंग के वरक भी वह जूम कर सकते हो उसके लिए भी आप कीबोर्ड शॉटकट सकते हो और नॉर्मल डेस्टोप पे जाने के लिए आपको फिर से विंडोस प्लस माइनस की दबाना है और आप नॉर्मल विंडो पे चले जाओगे तो गाइस वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दो और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो ऐसे ही यू झाल